Hello guys, welcome to my YouTube channel. Today we discuss about some of uh, standard abbreviation and their meanings. जैसे कि हम हॉस्पिटल में जाते हैं, जब डॉक्टर को दिखाते हैं तो उस टाइम डॉक्टर जब हमें दवा लिख कर देते हैं तो पर्चे पे जो लिखते हैं कि आपकी दवा बीडी चलेगी, टीडीएस चलेगा, ओडी चलेगा, तो उस Abbriviation का मतलब क्या होता है वही चीज़ के बारे में आज हम बात करेंगे। जैसे कि ऐसी लिखा हुआ आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, एसी मीन्स क्या होता है, बिफोर मील्स, मतलब खाना खाने के पहले जो हमें दवा खानी है। और पीसी मीन्स क्या होता है ये, इसका मतलब आफ्टर मील्स, मतलब हमें खाना खाने के बाद ये दवा खानी है, अगर ऐसा हमें पर्चे पे लिखा हुआ है तो दवा के। नेक्स्ट है ए एम मीन्स, यहाँ ऊपर आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा ए एम मतलब बिफोर नून, मतलब दोपहर के पहले ही दवा आपको खानी है। पी एम मीन्स आफ्टरनून, ये दिख रहा होगा आपको इधर सबसे ऊपर राइट साइड में आफ्टरनून पीएम अगर लिखा हुआ है। And A L T dot di मतलब अल्टरनेट डे, अगर कोई दवा हमें एक दिन छोड़कर एक दिन खानी है तो वो A L T dot di करके डॉक्टर लिख देते हैं। और ओ एम मीन्स आपको ईच मॉर्निंग में दवा खानी है। और ओ डी मीन्स क्या हो गया, डेली, मतलब डेली जो दवा खानी है वो वंस अ डे, मतलब दिन में एक बार जो दवा खानी होती है उसके लिए वो ओ डी लिखते हैं। और ओ एन मतलब ईच नाइट, ठीक, प्रत्येक रात को आपको ये दवा खानी है, ओ एन लिख देते हैं डॉक्टर। एंड एच एस का मतलब हो जाता है बेड टाइम, ठीक, ये दवा अगर एच एस लिखा है तो दवा हमें बेड टाइम लेनी है। और एच एन लिखा है तो टू नाइट लेना है। और सी एम अगर लिखा है दवा के पर्चे पे या हमारे दवा के लिफाफे पे तो tomorrow morning, C M means होता है टुमारो मॉर्निंग हमें ये दवा लेनी है। और पी आर एन मतलब होता है when required, अगर हमें जब हमें ज़रूरत पड़ेगी तब लेना है ये दवा, पी आर एन का मतलब होता है। और एस ओ एस का मतलब होता है if necessary in इमरजेंसिया, जैसे कि एस ओ एस जिस दवा का होता है पर्चे पे अगर लिखा है कि ये टेबलेट एस ओ एस है, जैसे कोई डाइक्लोफिनेक टेबलेट है वो एस ओ एस लिखा है तो अगर हमें दर्द होगा तभी हमें लेना है, जब ज़रूरत होगी तभी लेना है, या तो कोई इमरजेंसी पड़ती है तो उस टाइम हम दवा का यूज कर सकते हैं, ठीक। एंड नेक्स्ट आता है बी डी या बी आई डी, इसका मतलब क्या होता है, टू वीक अ डे, मतलब दो टाइम खाना है दिन में, ठीक। एंड नेक्स्ट आता है टी आई डी या टी डी एस, ठीक, इसका मतलब होता है थ्री अ डे, मतलब दिन में तीन बार जो दवा लेनी होती है उसको हम टी डी एस बोलते हैं या टी आई डी बोलते हैं। नेक्स्ट आता है Q I D, Q I D का मतलब होता है फोर टाइम अ डे, जिसको हम दिन में हमें जिस दवा को चार बार लेना है उसको बोलते हैं Q I D. And next आता है स्टेट, स्टेट का मतलब क्या होता है, एट वंस, जो चीज़ हमें केवल एक बार देना होता है पेशेंट को, जैसे कोई इंजेक्शन हो गया, कोई टेबलेट हो गया, तो उसको हम बोलते हैं स्टेट, ठीक। नेक्स्ट आता है आर ई पी मतलब रिपीट। अगर जैसे कोई दवा है जिससे कि किसी को फीवर है, वो पैरासीटामॉल खा लिया है और पर्चे पे या दवा के पर्चे पे लिफाफे पे लिख, लिखा हुआ है कि आर ई पी, तो दवा हमें फिर से एक बार खाना है, रिपीट करना है। एच, एच का मतलब होता है हावर, ठीक। यहाँ पे अगर डॉक्टर लिखते हैं तो हावरली मुझे दवा लेना है। एंड क्यू का मतलब होता है एवरी। नेक्स्ट आता है हमारा कुछ unit. Next common unit and their approximate value. One K G बराबर वन थाउजेंड ग्राम और टू पॉइंट टू आई बी या पॉइंट, ठीक। वन एम जी बराबर वन थाउजेंड माइक्रोग्राम और one point zero point zero zero one gram, ठीक। एंड वन पौंड बराबर होता है four hundred eighty gram. One teaspoon बराबर फाइव एम एल या sixty drop. And one cup full बराबर one fifty M L. One dram बराबर फोर, फोर ग्राम या फाइव एम एल या one teaspoon. And one pint बराबर five hundred M L. And one grain बराबर sixty M G. And one minim बराबर वन ड्राप, ठीक। नेक्स्ट कुछ और यूनिट हैं और उनकी वैल्यू। वन ग्राम बराबर one thousand M G and one pound बराबर फोर हंड्रेड ग्राम या sixteen ounce. And one gallon बराबर four hundred M L, four hundred M L sorry four thousand M L, four thousand M L का जो होता है फोर लीटर बोलेंगे या फोर क्वार्ट बोलेंगे, ठीक। नेक्स्ट है वन टेबल स्पून बराबर फिफ्टीन एम एल। ये चीज़ हमें जब सिरप उरप डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करते हैं तो वहाँ पे हमें देखने को मिलता है, वो लिखते हैं टी स्पून। टी स्पून मतलब ये जो है पाँच एम एल लेना है हमें, और अगर टे, टेबल स्पून लिख कर देते हैं तो पंद्रह एम एल वो चीज़ हमें लेनी है जो भी सिरप है हमारा। एंड नेक्स्ट आता है one glass full two hundred M L and one litre बराबर वन थाउजेंड एम एल या टू पिन या वन क्वार्ट। एंड नेक्स्ट आता है हमारा वन ऑन्स बराबर thirty grams and one C C बराबर वन एम एल या वन मिनिम्स, ठीक। सो आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, समझ में आया है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आपको इस टॉपिक के रिगार्डिंग कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।